हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं आरडी आप सभी के लिए REASONING TEST PEPER सेकंड लेकर हाजिर हूं। पार्ट फर्स्ट आपने टेस्ट फर्स्ट को देखा था। इसी प्रकार से हम रोजाना आपके लिए अब REASONING का टेस्ट पेपर अरेंज करेंगे, जिसमें आपके लिए टॉप टेन क्वेश्चंस को शामिल करेंगे। पाँच दस पंद्रह तक उसमें क्वेश्चन होंगे और वो अलग-अलग टॉपिक से होंगे, वो आपकी तैयारी को जांचने में सहायक होंगे। टॉपिक्स की वीडियो भी हमने प्लेलिस्ट में डाल दी है। बाकी जो भी टॉपिक्स आपको पढ़ना हो वो हमें कमेंट कर दीजिएगा, नॉर्मल कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जब भी हम फ्री रहते हैं तो उनको देखेंगे और उस पर गौर करेंगे कि पहले कौन सा टॉपिक आपको पढ़ाया जाए। कुछ टॉपिक आपको समझने हों, बाकी सभी मैंने प्लेलिस्ट में डाल रखे हैं, उनकी कुछ नई वीडियो भी आएंगी। तो प्लेलिस्ट विजिट करके आप मैथ्स और REASONING के टॉपिक्स की फुल्ली वीडियो देख सकते हैं। पार्ट वन से लगाकर उन्हें देखिए और टॉपिक को मजबूत कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि हमारा काम पसंद आता है तो वीडियो को लाइक अवश्य करके जाइएगा, शेयर सब्सक्राइब तो आप करते ही हैं। तो ये जो जरूरी है आपका सपोर्ट दिखाने के लिए, वो काम आप करते रहें। अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप इसके लिंक को शेयर करें। और यदि आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो Rd maths charger Telegram channel है मेरा, RD maths charger, RD maths charger आप लिखेंगे और सर्च करेंगे तो वहां पर इनकी पीडीएफ वगैरह आपको मिल जाएगी। मैथ, REASONING, साइंस वगैरह सभी की पीडीएफ और इम्पोर्टेंट नोट्स वहां पे डले हुए हैं, उन सभी को आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। और पहला क्वेश्चन है कुछ सार्थक क्रम से, मीनफुल ऑर्डर से, कि कुछ शब्द आपको देता है और कहता है कि इनका मीनफुल ऑर्डर लगा दीजिए। तो फटाक से यदि आप मेरे साथ लाइव चैट के दौरान जुड़ रहे हैं तो आप लाइव चैट में इसका उत्तर जरूर लिखें। उत्तर लिखें कि क्या इसका सही जवाब होगा। एक सही अर्थपूर्ण क्रम में ये व्यवस्थित हो जाएं तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग पहले बी वाला सबसे पहले क्रम आएगा, तो बी दो ऑप्शनों में है, फिर या ए वाला आएगा, सी और डी में ए वाला है। तो पुलिस, अपराध, न्याय, निर्णय और दंड में से पहले क्या होगा? तो आप कहेंगे सर सबसे पहले अपराध होगा, सबसे पहले अपराध होगा, बी सबसे पहले आएगा, यानी कि सी और डी तो आता ही नहीं। उस अपराध हो जाने के बाद पुलिस आएगी, तो पुलिस ए ऑप्शन में लिखी हुई है।
फिर उसके बाद न्यायालय न्यायालय ले जाया जाएगा उसे न्याय के लिए, और वहाँ न्याय के बाद निर्णय होगा और निर्णय जजमेंट आने के बाद उसे सजा होगी। तो आपका बी ऑप्शन यहाँ से राइट आंसर हो जाता। चलिए बढ़ते हैं फटाक फटाक से आज के जो क्वेश्चन हैं वो देख लेते हैं। ये एक सीरीज बेस्ड क्वेश्चन था, बहुत अच्छी सीरीज है, पिछले दिनों एग्जाम्स में पूछी हुई है। इससे पहले भी एसएससी, आरएस प्रीलिम्स बहुत सारी जगह ये पूछी गई। रिपीटेड सीरीज है और इम्पोर्टेंट सीरीज है। अभी भी पिछले दिनों एनटीपीसी में भी इस प्रकार की काफ़ी सारी सीरीज देखने को मिली। फटाक से उत्तर कीजिए कि 516 इसका सही जवाब होगा, 517 होगा, 716 या 717। क्या इसका सही जवाब होना चाहिए? इन सभी में से तय करके बताइए, चार ऑप्शन में से। लाइव चैट के दौरान जो भी जुड़े हुए हैं वो सभी इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये समझें कि आपकी एग्जाम ही चल रही है, एग्जाम हॉल में आप इनका किस प्रकार से सही जवाब देते वो ही काम यहाँ पर करें। तो चलिए इसका जो राइट आंसर होता देखते हैं क्या होता। पहले पाँच से तेरह बना है, पाँच का डबल प्लस तीन है, डबल करके तीन प्लस करा तो आप कह सकते हैं सर तेरह आ गया। फिर तेरह का ट्रिपल है और दो जुड़ा है, तिगुना करके दो जोड़ने से इकतालीस आ गया, तेरह तीन उनचालीस और दो इकतालीस। फिर इकतालीस का डबल किया गया है और फिर उसमें ट्रिपल जोड़ा गया है, तीन जोड़ा गया है, इकतालीस दुआ बयासी और तीन पिचासी। अब आपको पिचासी का ट्रिपल करना है, तिगुना, पिचासी के तिगुने में दो दो जोड़ना है तो पिचासी तिया होता है दो सौ पचपन और दो जोड़ेंगे दो सौ सत्तावन। अब आगे क्या आएगा, तो नेक्स्ट टर्म जो आएगा वो दो सौ सत्तावन का डबल करेंगे और तीन जोड़ेंगे उसमें। दो सौ सत्तावन का डबल होता है पाँच सौ चौदह और तीन पाँच सौ सत्रह। तो आपका जो राइट आंसर आ जाता वो 517, यानी कि B option is the right answer. आसान है बट ऐसी सीरीज की प्रैक्टिस आवश्यक थी। यदि प्रैक्टिस में है तो आप इसे इजीली कर सकते थे और ऐसी सीरीज कभी आपने देखी ही नहीं है तो फिर ऐसे समस्या आ सकती थी। सीरीज का क्वेश्चन परीक्षा में आए तो इस बात को अवश्य ध्यान में रखें। यदि मान लो वो 30-40 सेकंड तक आपसे जज नहीं हो रही है तो उसे लीव करके अगले क्वेश्चन को पढ़ना प्रारंभ कर दें। लास्ट में यदि टाइम बचे तो फिर उसे आप सोल्व कर लें। नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है सीरीज से अगला वो है छह सड़कें जिनको अक्सर एक्स वाई जेड अंकों के द्वारा इंगित किया गया है। सड़कों के नाम हैं एक्स वाई जेड और वन टू थ्री एक देश तक जाती हैं। फिर देखिए जब तूफान आता है तो वाई बंद हो जाती है, जब बाढ़ आती है तो एक्स वन और टू प्रभावित रहती है और वन प्रभावित रहती है तब जेड बंद हो जाती है। यदि किसी समय बाढ़ आई हुई है और उसके साथ तूफान भी चल रहा है, बाढ़ प्लस तूफान दोनों चल रहे हैं, तब कौन सी सड़क प्रयोग आ सकती है? तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर तीन सड़क हैं, एक एक्स है, एक वाई है, एक जेड है, और तीन सड़क हैं वन टू थ्री। जब तूफान आता है, प्रश्न के अकॉर्डिंग जब तूफान आता है और बाढ़ आती है तब ये प्रभावित रहते हैं। तूफान आती है तो केवल वाई बंद रहती है, यानी वाई तूफान आने पर काम में नहीं आती, वाई बिल्कुल काम में नहीं आती है तूफान आने पर, तो यहाँ क्रॉस मार दीजिए, बाकी खुली रहती हैं। लेकिन बाढ़ आती है, बाढ़ आती है तब क्या होता है? बाढ़ आती है तब एक्स वन और टू प्रभावित होती है, यानी एक्स पे क्रॉस मार दें, वन पे क्रॉस मार दें, टू पे, और जब वन बंद होती है तो जेड भी बंद हो जाती है। जेड बंद रहती है जब वन बंद रहती है तो वन बाढ़ आने पर बंद रहती है तो जेड भी बाढ़ आने पर बंद रहती होगी। तो अब प्रश्न क्या कह रहा है, जब बाढ़ भी आ रही हो, प्रश्न के अकॉर्डिंग प्रश्न कह रहा था कि जब बाढ़ भी आ रखी हो, बाढ़ आई हुई हो और तूफान भी चल रहा हो, तब कौन सी सड़कें प्रयोग की जा सकती हैं, तब कौन सी सड़क आप प्रयोग कर सकते थे? तो यदि ये दोनों चीजें आ रही हैं, तूफान और बाढ़ दोनों, तो प्रयोग करने लायक एक तीसरी सड़क आपके पास बचती है जिसे आप प्रयोग कर सकते हैं। तो केवल तीसरी सड़क को प्रयोग कर सकते हैं क्योंकि एक्स बाधित रही होगी बाढ़ आने पर, वाई बाधित रही होगी तूफान आने पर, जेड वन और टू बाढ़ आने पर प्रभावित रहते ही हैं। तो केवल मात्र एक सड़क बची हुई है तीन नंबर वाली। तो ये भी आसान था, समझाए बगैर भी इसे कर सकते थे, बिल्कुल आसान था, नीचे लिख के समझाया है, बगैर लिखे भी ये क्वेश्चन हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कई बार आपके पास ऐसे कुछ इंटरवल्स के क्वेश्चन आते हैं। प्रश्न कह रहा है कि यदि एक विद्युत संयंत्र है, एक विद्युत यंत्र है, वो प्रत्येक 60 सेकंड पे और दूसरा प्रत्येक बासठ सेकंड पे बजता है, ध्वनि उत्पन्न करता है, दोनों की ध्वनि एक साथ 10 बजे प्रातः सुनी गई, तो अब अगले कौन से शीघ्र समय पर वे परस्पर साथ साथ अपनी ध्वनि उत्पन्न करेंगे? ऐसे घंटियां, ट्रैफिक लाइट्स वगैरह कोई इंटरवल देता है कि कब एक साथ होंगी इन फ्यूचर, तब आप इनके जो अंतराल होते हैं उन अंतरालों का लघुत्तम लेंगे, यानी कि आप 60 का और बासठ का एलसीएम लेंगे। एलसीएम ले लें, उस एलसीएम जितने अंतराल के बाद ये परस्पर दोबारा से एक साथ बजेंगी, तो पहले दो का भाग जाता है, तीस बार और इकतीस बार। अब तीस और इकतीस आपस में कटते नहीं हैं तो आगे भाग देने की जरूरत नहीं है, चाहे तो आप आगे दे सकते हैं, लेकिन ये देख लें कि ये दोनों नंबर आपस में कटते नहीं हैं। तीन नंबर हो तो दो दो के पेयर में कोई भी किसी को नहीं काटें, तो वहीं पे इनको गुणा कर दें तो ये एलसीएम होता है। तो इनका जो एलसीएम आएगा वो दो गुणा तीस गुणा इकतीस आएगा। मैंने इसकी पूरी वीडियो डाल रखी है, प्लेलिस्ट में जाकर उसे विजिट कर सकते हैं आप, यदि आपने पहले से नहीं देखी है। बहुत सारे लोग पहले से देख रहे हैं, जुड़ रहे हैं, लगातार चैनल पे नए नए बच्चे जुड़ रहे हैं और आप मेहनत करते रहिए। मैं आपके लिए यहाँ से बेटर कंटेंट उपलब्ध कराता रहूँगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। आपका काम है वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना और मेरा काम मैं करता ही रहूँगा। यदि आप ज़्यादा शेयर करेंगे तो आपके लिए कंटेंट जल्दी जल्दी उपलब्ध होगा। इससे गुणा किया तो साठ, फिर साठ को इकतीस से गुणा करते हैं तो जीरो छः कम छः और अट्ठारह सौ साठ सेकेंड, ये आ गई सेकेंड। प्रश्न के अकॉर्डिंग ये है सेकेंड, लेकिन प्रश्न ये चाहता है कि कितने बजे, दस बजे थी तो दस बज के इकतीस मिनट, ये मिनट में है तो सेकंडों को पहले तो मिनट में बदलेंगे। मिनट में बदलने के लिए साठ का भाग लगाएंगे इसमें, तो जीरो से जीरो कट जाएगी, छह तिया अट्ठारह और छः कम छः, तो आप कहेंगे इकतीस मिनट के अंतराल पर वो पुनः एक साथ बजेंगी। प्रश्न के अकॉर्डिंग दस बजे एक साथ बजी हों तो इकतीस मिनट बाद आपका राइट आंसर हो जाता दस बजकर इकतीस मिनट पर वो एक साथ बजेंगी। तो जब भी ऐसे अंतराल का क्वेश्चन आए, आप दो हो तीन हो जितने भी यंत्र हो या लाइटें हो घंटियां हो, तो आप उनका एलसीएम लीजिए, फिर वो एक अंतराल की ड्यूरेशन आ जाएगी। अंतराल सेकंड मिनट जैसे भी हो पर्सन के अकॉर्डिंग उसे कन्वर्ट कर लें और जिस टाइम को वो एक साथ बजी थी उसमें वो टाइम अंतराल को जोड़ेंगे तो नेक्स्ट टाइम जल्दी से जल्दी जो बजेंगी वो आ जाएगा। अब इसमें इकतीस और जोड़ेंगे, दस इकतीस के बाद वापस से फिर पुनः एक साथ बजेंगी, तो कैसे भी पूछे प्रश्न बता सकते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एक कोडिंग डिकोडिंग का है और इस प्रकार की कोडिंग भी आपके पास बहुत सारी आ रखी हैं और कोई ज़्यादा खास दिक्कत इसमें आपको नहीं होनी चाहिए। आपके पास कोडिंग में क्या रखा है, कुछ कोड भाषा में पो की टॉप मा का अर्थ है Usha is playing card, K O P जा की माँ का अर्थ है आशा इज प्लेइंग टेनिस. तो दिख ही रहा है कि यहाँ पर कुछ चार लाइनें दी हैं और चार उनमें शब्द वगैरह कोड वगैरह हैं, उनका इधर इंग्लिश वर्जन है। प्रश्न चाह रहा है कि आशा का अर्थ क्या है, आशा का कोड क्या बना है। तो देखिए ऐसी कोडिंग जब भी आती है तो आप मैच करते हैं कि इधर लेफ्ट साइड में जो मैच है वो राइट साइड में, दो लाइनों में क्या क्या मैच है। जैसे आप देखिए पहली लाइन में इधर प्लेइंग is लिखा हुआ है, प्लेइंग is लिखा हुआ है, तो जस्ट नीचे वाली लाइन में भी प्लेइंग is है, यानी इधर भी लेफ्ट साइड में भी कोई ना कोई दो चीजें मैच कर रही होंगी, दो शब्द मैच कर रहे हैं तो नीचे इनके कोड भी दो मैच कर रहे होंगे। जैसे यहां से देखें आपके पास एम ए मैच कर रहा है और उसके साथ साथ आपकी की भी मैच कर रही है, आगे पीछे कहीं भी हो सकते हैं लेकिन वो मैच कर रहे हैं, की माँ मैच कर रहा है तो is playing का जो कोड है वो की माँ है। फिर आप देखें कि फर्स्ट वाले में, इस फर्स्ट वाले में और फोर्थ वाली लाइन के अंदर, फर्स्ट और फोर्थ लाइन में आप कॉमन देखेंगे तो आपको यहाँ कार्ड्स के बारे में दिखेगा, कार्ड्स यहाँ भी हैं और कार्ड्स यहाँ भी हैं, तो सेम इन दोनों में पीओ पीओ आपको दोनों जगह दिखेगा। तो ऊपर जो ऊषा बच गई, इस ऊषा का कोड क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर इस ऊषा का कोड टीओपी हो जाएगा। तो ऐसे कॉमन कर करके देखते हैं। और आप कोडिंग डिकोडिंग मैंने आपके लिए पढ़ा रखी है, डबल डबल पढ़ा रखी है, नीचे आप प्लेलिस्ट देखिए, रीजनिंग स्पेशल बैच की प्लेलिस्ट में भी आपके लिए कोडिंग पूरी तरीके से दी गई है एक साथ, और बाकी भी कोडिंग मैंने पहले वाले पुराने वीडियो में पढ़ा रखी है। बहुत सारे क्वेश्चन हैं कोडिंग के, उनसे बाहर आपकी कोडिंग पिछले दिनों आपने एग्जाम में देखा होगा आई नहीं है, तो उनको आप जरूर देख लें एक बार, और वीडियो लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, और शेयर के साथ साथ मुझे टेलीग्राम पर फॉलो करें, Rd maths charger करके ग्रुप है, Rd maths charger करके, उस ग्रुप को आप ज्वाइन करें टेलीग्राम पर, Rd maths charger जो चैनल का नाम है वही ग्रुप है, उसे आप ज्वाइन कर लें। वहां बहुत सारी पीडीएफ और मैथ्स रीजनिंग और साइंस के जो नोट्स हैं इंपॉर्टेंट वो वहां अपलोडेड हैं, उनका मज़ा लीजिए आप और मेरे नए अपडेट से जुड़े रहिए वहां पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला जो क्वेश्चन है वो है एक कक्षा प्रातः 10 बजे प्रारंभ होती है। एक कक्षा है वो प्रातः 10 बजे आरंभ होती है, यानी स्टार्ट होती है वो 10 बजे, उसके बाद जब वो खत्म होती है तो एक बज के सत्ताईस मिनट पर वो खत्म होती है। तो अब आप कहेंगे कि क्लास चल गई 3 घंटे और 27 मिनट, 3 घंटे 27 मिनट कह दीजिए, या 3 घंटे में 60 60 के हिसाब से छत्तीस अठारह एक सौ अस्सी और सत्ताईस दो सौ सात मिनट की ये टोटल क्लासें होती हैं। टोटल टाइम हो गया 207 मिनट। प्रश्न कह रहा है इस अंतराल में 4 पीरियड होते हैं, प्रत्येक पीरियड के बाद में 5 मिनट का विश्राम दिया जाता है। यानी आपके पास 4 पीरियड हैं, पहला पीरियड फिर 5 मिनट का विश्राम, दूसरा पीरियड फिर 5 मिनट का विश्राम, अंतराल सेम अंतराल के हैं, प्रत्येक पीरियड निश्चित समय का है, तो प्रत्येक पीरियड यानी कि चार पीरियड होंगे तो अंतराल कितने आएंगे, तो आप कहेंगे सर तीन बार बीच में अंतराल आएंगे, क्योंकि एक बार तो चालू ही होगा, फिर पहले के बाद अंतराल, फिर दूसरे के बाद अंतराल, फिर तीसरे के बाद अंतराल, और चौथे पे तो समाप्ति हो जाएगा, कक्षाएं समाप्ति हो जाएंगी। तो शुरू से एंड तक आपको तीन बार क्या करना पड़ा, रेस्ट करना पड़ा, यानी पंद्रह मिनट के तो अंतराल ही हो गए। तो पंद्रह मिनट दो सौ सात मिनट में से आप घटाएंगे तो आपके पास एक सौ बानवे मिनट आएंगे। इस एक सौ बानवे मिनट में चार इक्वल इक्वल पीरियड होंगे, तो चार सौ चार से काटिए एक सौ बानवे को, चार चौक सोलह, तीन बचा बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, यानी अड़तालीस मिनट का प्रत्येक पीरियड होगा। बहुत आसान था, आपको ये अंतराल सोचने थे कि चार पीरियडों के बीच में तीन अंतराल, पांच पांच मिनट के तीन अंतराल, दस बजे से एक सत्ताईस के बीच में तीन घंटे और सत्ताईस मिनट होती हैं, यानी कि दो सौ सात मिनट होती हैं। दो सौ सात में से पंद्रह मिनट अंतरालों की घटाएंगे तो एक सौ बानवे बचेगा। एक सौ बानवे में आप चार का भाग देंगे तो अड़तालीस अड़तालीस मिनट के पीरियड आएंगे, यानी कि बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होता कि प्रत्येक पीरियड की निश्चित अवधि ये होती। चलिए बढ़ते हैं और खूबसूरत सवाल आपके लिए देखते हैं। एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन जो आरएस प्रीलिम्स में आपसे पूछा हुआ है। प्रश्न कह रहा है A B C D E F छह चचेरे भाई हैं, छह आपके पास में चचेरे भाई हैं, और इन छह चचेरे भाइयों में से प्रश्न ये कह रहा है सभी का जन्म दिवस समान दिनांक को आता है, यानी कि पांच जनवरी को आता है तो हर साल पांच जनवरी को आता है। सबसे छोटा है वो सत्रह वर्ष का है, सबसे बड़ा है वो बाईस वर्ष का है। फिर कुछ रिलेशन दे रखे हैं, एफ उम्र में बी और डी के मध्य कहीं है, ए बी से बड़ा है, सी डी से बड़ा है, इस प्रकार से चला है। अब देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, पहली लाइन को नोट कीजिए, सबसे छोटा सत्रह वर्ष का है, यानी सबसे छोटा सत्रह वर्ष का है और सबसे बड़ा है वो बाईस वर्ष का है। इसका मतलब ये हुआ कि जो छह हैं हर साल हुए हैं, क्रमागत वर्षों में वो हुए हैं, सेम दिनांक को जन्म आता है, तो सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस, समझ पाए होंगे, सभी का जन्म दिवस समान दिनांक को आता है। उम्र समान नहीं है, यानी कि सेम नहीं है, इसका मतलब अलग अलग सालों में उनका जन्म हुआ है लेकिन सेम डेट को आता है। तो आप कह सकते हैं सत्रह का उम्र का छोटे वाला है, बड़े वाला बाईस का है, बीच में अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस है। अब प्रश्न की लैंग्वेज देखिए, प्रश्न क्या कह रहा है, सी डी से बड़ा है, यानी डी से बड़ा है कौन, सी है, यानी कि सी है वो 22 की तरफ आएगा, बड़े की तरफ आएगा, क्योंकि 22 के नीचे तो उसने ई दिया है, ई को तो निश्चित कर दिया उसने कि ई सबसे बड़ा है वो 22 वर्ष का है, पहले में तो आपको ये पता ही चल गया था। फिर कह रहा है कि सी डी से बड़ा है, सी डी से बड़ा है ऐसा आपसे कह रहा है, तो मैंने लगाया कि डी छोटा है और सी बड़ा है। बड़े वाले को हम राइट साइड में लिख रहे हैं क्योंकि 22 हमने सुदूर राइट साइड में लिखा ही है। फिर कह रहा है एफ उम्र में बी और डी के मध्य कहीं है, बी और डी के मध्य कहीं है, तो बी और डी के मध्य एफ कहीं ना कहीं मौजूद है। इस हिसाब से डी यहाँ आ गया था, तो ये एफ और बी के मध्य कहीं ना कहीं वो मौजूद है, बीच में है कहीं ना कहीं, ये आप कह ही सकते हैं। तो यहां से कॉम्बिनेशन फिर से उसने ये कहा कि ए बी से बड़ा है, ए बी से बड़ा है। अब बी से बड़ा होने का मतलब है कि बी के तुरंत बाद ए आ सकता है कहीं ना कहीं, हो सकता है एफ के आगे भी वो आए, हो सकता है वो डी और सी के बीच में भी कहीं पे आ जाए। तो यहां से कह रहा था कि कौन सा कथन संभव नहीं है, यानी संभावनाएं आपको नोट करनी थी। तो 17 का बी हो सकता है, फिर 18 का ए हो सकता है, फिर एफ और डी के बीच में कहीं ना कहीं कोई होता, और डी से बड़ा तो सी होगा ही, ये तो निश्चित है कि डी से बड़ा सी होगा, ये आप निश्चित कर सकते थे। तो डी की उम्र 20 साल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, ये तो निश्चित बात है कि ये हो सकती है। फिर आपसे ये है कि यदि आपने ए को आगे की तरफ रखा होता, दूसरी अप्रोच ये होती कि एफ के आगे रखते, क्योंकि एक जगह तो आपने रख लिया, एफ के आगे रखते तो भी आपकी जो बातें कही जा रही हैं वो सारी सत्य होती। सेकंड बात ये हो सकती थी कि बी सबसे छोटा होता, फिर F A D C E इस क्रम में होते। एफ 18 साल का हो सकता है क्या, तो आप कहेंगे बिल्कुल हो सकता है सर, सी भी हो सकता है। कौन सा कथन संभव नहीं है ये पूछा गया था। फिर डी के आगे रख के देखते हैं एफ को, ए को, तो आपके पास ये भी हो सकता था कि डी के आगे आप ए को रखते तो कुछ इस प्रकार से भी सही था, क्योंकि डी से बड़ा सी भी हो गया, बी से बड़ा ए भी हो गया, और एफ है बी और डी के बीच में कहीं भी हो गया। तो एफ की उम्र 18 हो सकती है यहाँ पर, एफ की उम्र 19 हो सकती है क्या, वो भी हो सकती है, वो भी हो गई थी। एफ की उम्र 19 भी हो सकती है, एफ की उम्र 18 भी हो सकती है। एफ की उम्र क्या नहीं हो सकती, एफ की उम्र कभी भी 20 नहीं हो सकती। तो सी ऑप्शन राइट हो सकता है, डी भी संभावनाएं हो सकती हैं और ए भी हो सकती है। तो कौन सा नहीं हो सकता, 20, यानी कि डी ऑप्शन आपका राइट आंसर होता, यानी एफ की उम्र 20 वर्ष नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती?
देखिए एफ को आप यहाँ पुट करेंगे तो फिर सी को आप यहाँ पुट करेंगे, और ये क्योंकि डी और बी के बीच में है वो, अब डी को कहाँ पुट करें, डी और बी के बीच में है, यानी डी को आप यहाँ पुट कर देते हैं और फिर एफ को, एफ यहाँ है, डी को आप सी की जगह पुट करते हैं या बी की जगह पुट करते हैं तो ये बीच बनेगा नहीं, क्योंकि इधर फिर ए बी से बड़ा नहीं रख सकते, तो कंडीशन के हिसाब से एफ की उम्र 20 नहीं हो सकती। रख रख के भी चेक कर सकते थे कि डी को पहले 20 की जगह रखते, फिर एफ को 19 की जगह रखते, एफ को फिर 18 की जगह रखते, तो ऊपर वाली कंडीशन फुलफिल हो रही थी क्या। आसान चीज़ है ये, लेकिन ऐसी चीज़ें आपको थोड़ा सा अभ्यास की आवश्यकता होती है। तो ये एक बेहतरीन क्वेश्चन था, इसका डी ऑप्शन राइट आंसर होता ही। चॉइस आप जैसे भी देखते तो डी ऑप्शन यहां से राइट आंसर होता। एफ की उम्र क्या हो सकती है, संभव नहीं है, तो एफ की उम्र 20 वर्ष बिल्कुल भी संभव नहीं है। चलिए तो आज का वीडियो अब समाप्त करते हैं। Thanks for watching. Continue रखिए अपनी लर्निंग को, सीखने सिखाने का क्रम हम यूं ही जारी रखेंगे। मैथ्स REASONING आप हमारे साथ सीखते हैं, बहुत सारे चैनल पे वीडियो हैं जो आपको नौकरी लगाने के लिए कारगर साबित होंगे। तो आप सभी का दिल की गहराइयों से प्रेम पूर्वक धन्यवाद करता हूं और अगेन आप सभी इस पे जुड़े रहते हैं और अपना प्यार देते हैं, उसके लिए सभी का शुक्रगुजार रहता हूं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। लॉकडाउन वगैरह की कंडीशंस के अंदर आप ऑफलाइन क्लासों में नहीं आ सकते, लेकिन आप ऑनलाइन के साथ मज़ा उठाइए और ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जुड़िए जहां पर आपको रोज़ाना अच्छी लर्निंग के लिए प्रयास किया जाता है, कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन आपको सिखाने का काम किया जाता है। जो भी टॉपिक यहाँ पढ़ाए जाते हैं वो टॉपिक्स आपके लिए बहुत ही बेटर तरीके से और वन बाय वन करके पार्ट वन से पार्ट सिक्स सेवन जितनी भी उसमें टाइप के क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं वो सभी लाता रहता हूँ मैं। तो उनको भी आप प्लेलिस्ट से देखते रहिए, शेयर करते रहिए, अपने साथियों को सब्सक्राइब करवाते रहिए और टेलीग्राम पे मुझे RD maths charger group में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ भी आपके लिए बहुत सारे अपडेट होते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। खुश रहिएगा और अपना ख्याल रखिएगा।